दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको चरित्रहीन औरत की ऐसी पहचान बताएंगे जिसे देखकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे हिंदू धर्म में महिलाओं को देवी का दर्जा दिया गया है। कहा जाता है कि महिलाएं बहुत कोमल और शांत स्वभाव की होती है, साथ ही उनमें सहनशीलता पुरुषों से कहीं ज़्यादा पाई जाती है। लोगों का तो यह भी मानना है कि महिलाओं के स्वभाव और दिमाग को समझना बहुत मुश्किल काम होता है। हर व्यक्ति की यही चाहत होती है कि उसे एक अच्छी और चरित्रवान पत्नी मिले, लेकिन आज के समय में चरित्रवान पत्नी मिलना बहुत मुश्किल हो गया है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे संकेत बताएंगे जिससे आप पता लगा सकोगे कि लड़की चरित्रवान है या चरित्रहीन। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, ऐसी महिलाएं अपने पति का सम्मान नहीं करती और हमेशा उनसे लड़ती झगड़ती रहती है और अपने पति से जुबान लड़ाने तक के नहीं डरती। छोटी छोटी बातों पर अपने पति से हमेशा लड़ती झगड़ती रहती है। सुख में तो मीठा मीठा बोलती है, लेकिन जैसे कोई दुख की घड़ी आती है वैसे वैसे अपना रंग दिखाना शुरू कर देती है। अपने ससुराल में वे रानी के जैसे रहना चाहती है और किसी भी काम में हाथ तक नहीं बटाती। ये महिलाएं अपने सास ससुर को अपने माँ बाप जैसा प्यार नहीं करती और ना ही उनका कोई आदर सम्मान करती है। जी हाँ दोस्तों, ऐसी महिलाओं की पहचान सामान्य तौर पर करना तब तक संभव नहीं होता जब तक कि उन्हें खूब अच्छे तरीके से जान ना लिया जाए। लेकिन भारत के प्रसिद्ध ग्रंथ बृहत संहिता के अनुसार ऐसे कई तरीके हैं जिनसे स्त्री के चेहरे मोहरों को देखकर ही उनके स्वभाव का आसानी से पता लगाया जा सकता है। स्त्री के चेहरे और उनके शरीर पर ऐसे लक्षण होते हैं जो उसे लक्ष्मी का स्वरूप नहीं, कुलक्ष्मी का स्वरूप देती है। आचार्य चाणक्य ने अपने chanakya niti में स्त्री चरित्रहीन औरत के बारे में कई ऐसी बातें बताई है जिन्हें जानकर आप किसी चरित्रहीन स्त्री के प्यार में नहीं पड़ेंगे। दोस्तों, चाणक्य जी ने बताया है कि स्त्री बहुत ही पूजनीय है। वेदों में स्त्री को देवी कहा जाता है और कुछ महिलाएं ऐसी भी होती है जो अपनी दुष्चरित्र की वजह से अपने से जुड़े लोगों के जीवन पर गलत प्रभाव डालती है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने बताया है कि ऐसी महिलाओं को केवल एक पुरुष से प्यार करना नहीं आता। ये महिलाएं दिल पर और दिल पर और जुबा पर तालमेल नहीं बना पाती। इनके मन में कुछ और चल रहा होता है और इनके जुबा पर कुछ और चल रहा होता है। दोस्तों, चाणक्य जी ने ऐसे महिलाओं को चरित्रहीन महिला कहा है।